हेलो स्टूडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चेनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकिंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 9 के स्प्रिंट बेच के चेप्टर नमबर वन जिसका नाम है नमबर सि खाल की देखना स्टार्ट कीजिए तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहले कि कि आज के लेक्चर में हम कुंगुन से टोपिक को डिस्कस करने वाले तो आज کے लेक्चर में हमारी दो मेजर टोपिक्स होने वाले पहला तो है डेसिमल एक्सपंच niego को समझना डेसिमल एक्सपंचिन के बारे में हमने लडेक्षर इबի थोड़ा बहुत देखा था, उसके बारे में हम समझेंगे, उसके बाद में हम करेंगे, कि जो decimal numbers होंगे, उन numbers को P by Q की form में कैसे represent किया जाएगा, P by Q मतलब, rational numbers की form में कैसे convert किया जाएगा, तो conversion of decimal numbers into rational numbers of the form P by Q, यह हमारे आज के lecture का agenda रहने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे पहला जो topic है हमारा decimal expansion, अब decimal expansion क्या है, इसको समझने के लिए मैं से समझ सकते हैं, कि जब किसी एक number को दूसरे number से divide किया जाता है, तो उसका result दो तरीके से निकल सकता है, कि देखो, जैसे कि मैं यहाँ पर divide करूं, कि इस P को में Q से divide करूं, तो हो सकता है कि Q क्या हो, एक factor of P हो, मतलब P का factor हो, factor होने का मतलब होता है, कि इसके अंदर इसका पूरा-पूरा divide होगा, अगर factor of P होगा, तो जो हमारा quescent आएगा, quescent को बोल सकते हो, result जो आएगा, वो क्या आएगा, whole number में कुछ result निकल के आएगा, for example, जैसे हाँ, 25 को हमने 5 से divide किया, 5 time divide हो, minus 0 आया हो, तो 5 क्या है, whole number आया है, हमारा result लेकिन अगर ये इसका factor नहीं हो, तो क्या होगा, तो उस वाले case में हमारा result आएगा, वो decimal में निकल के आएगा, अब decimal भी दो तरीके के हो सकते हैं, तो जैसे मैंने यहाँ लिखा है, तो जब decimal expansion किसी भी number का किया जाएगा, दो result आ सकते हैं, एक result हो सकता है, terminating, अब terminating का क्या मतलब है, ये हमने last class में देख लिया था, कि decimal के कुछ places के बाद में, जो हमारा result है, वो terminate हो जाए, यानि कि stop हो जाए, खतम हो जाए, तो हम क्या बोलेंगे उसको terminating decimal, for example, 0.325, 5 पे जाके हमारा result रुख गया है, इसका मतलब ये क्या है, terminating decimal, ऐसे ही 1.27, तो 27, 7 के बाद में हमारा result क्या हो गया, stop हो गया, तो ये भी क्या है, terminating decimal, तो ये दोनों examples मैंने यहां लिखे है, ये दोनों example क्या है, terminating के, एक तरीके का decimal और होता है, जिसको बोलते है, non-terminating, अब non-terminating का नाम से ही समझ में आ रहा है कि जो terminate नहीं होगा, अब इसमें भी 2 cases हो सकते हैं, last case, last class में हमने एक case तो पढ़ लिया था, लेकिन यहां दोनों cases को समझेंगे, तो देखो, मैंने कुछ examples लिखे हैं, पहले इन examples को समझते हैं, और उसके बाद में इसके भी 2 cases हैं, उनको अच्छे से समझने की कोशिज करते हैं, तो देखो, 1.33333, यह आगे तक चल रहा है, कभी भी stop नहीं होगा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, कि non-terminating है, यहाँ पर 3 का repetition हो रहा है, तो मेरे last class में बतायाता कि, जिसका भी repetition होता है, उसको कैसे लिखा जाता है, उस number के उपर बार लगा के उसको लिख दिया जाता है, तो 1.3 बार, ऐसे यहाँ पर 575757, यानि 5757 बार बार repeat हो रहा है, इसके साथ ही जैसे यहाँ पर कुछ numbers मेंने square root में लिखे है, यह cube root, यहाँ square root में लिखा है, root 2, root 3, इन सब चीजों के बारे में हम आगे discuss करने बाले है, आगला जो topic होगा हमारा, वोगा additional numbers, तो additional numbers में और इनको अच्छे से हम लोग समझने बाले हो, तो यहाँ पर अभी बस result को ध्यान रखना, 1.414, कभी भी stop भी नहीं होता, और यह repeat भी नहीं होता, ऐसे ही 1.732, तो यहाँ इन दोनों examples में खास बात क्या है, यहाँ तो क्या हो रहा था, repetition हो रहा था, यहाँ क्या होगा, repetition भी नहीं होगा, और number जो हमारा decimal expansion हो कभी भी terminate भी नहीं होगा, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी, एक example और है जैसे πाई है, तो पाई क्या होगा, 3.1415… तो पाई भी क्या है, कैसा number है, जिसके अंदर कभी termination भी नहीं आएगा, यहाँ कभी terminate भी नहीं होगा, और इसमें number का कभी repetition भी नहीं होगा, और इसके साथ एक example और मैंने बना दिया, जैसे कि 1.10, 1.00, 1.00, 1.00, 1.00, 1.40, सब्सक्ति-र, 9.10, 1.00, 2.00, 1.00, 1.00, 2.00, 1.00 , 9. थे लिए पर कंड ड़ेतों को लिए क्षोा आए क्मिनेटेंड डेर कि रієक्टेमारे चांपर cyn contag्ट के यह कुछ ना है ग्जांपरस अदेश्ट को और यहां रिपीटेशन इडिजिन नहीं हो रहता इसके वे फ् אני दो के और नोन रिपीटिंग में रूट 2 हो गया, रूट 3 हो गया, पाई हो गया, ठीक है, और 1.101, 001, 001, 001, यह सारे एकजम्पल्स किसके होंगे, नोन रिपीटिंग और नोन रिकरिंग के, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, अब रिपीटिंग को भी हम दो केट यहां क्या था, डेसिमल के कुछ प्लेसेस के तक तो नंबर रिपीट नहीं हो रहा था, उसके बाद का जो डिजिट था, वो रिपीट हो रहा था, मतलब यह तो प्योर ऐसा नंबर है, जिसके अंदर डेसिमल के बाद का जो भी डिजिट होगा, वो डिजिट सोंगे, अकेल कोता दिगिट हो गे फोरा पूरा क्या होगाός रीपीट में और सब्सक्राइब पार में और नंबर रिपीट के आपने समझ समय और टीमल के बाद में जो कुछ भी आरा हैं पूरा का पूरा रीपीट उसको बोलते है वह पुरstr अब हम यह बहुत हैं कि बाई हमने एक गदढ़ा था जब हम रैसनल अभर से बारे में पड़ रहे थे कि लो टर्मिनेटींग वाले होते है और शोड रमिनेटींग में रिपीटिंग वाले होते हैं हम उने देखों blackbox non repeating यानि कि non terminating non repeating वाले यह इनको बोला जाता है irrational numbers अब यह irrational numbers क्या है इसके बारे में हम लोग next lecture में पूरा detail में पढ़ने वाले अभी के लिए बस इतना सा ध्यान रखना कि जो non terminating non repeating वाले decimal numbers होते हैं क्या होते है irrational numbers क्यालाते है I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगे होगी इसको आप note कर लीजे next slide पर हम लोग conversion को start करते हैं कि अब हम देखते हैं कि हमारी decimal numbers होते हैं इनको P by Q की form में कैसे convert किया जाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा जो टोपिक है वह है conversion of decimal numbers into rational numbers of the form P by Q ठीक है तो इसमें भी हम लोगों ने देखा है कि रेस्टन नंबर्स दो टाइप के decimals में हो सकते हैं एक तो terminating form में हो सकते हैं एक non terminating but repeating form में हो सकते हैं तो जो सबसे पहला topic हम लोग लेने वाले हैं वो कौन से है terminating decimals को क्या करेंगे रेस्टन नंबर्स को P by Q की form में मतलब terminating decimals को रेस्टन नंबर की P by Q वाली form में convert करेंगे तो देखो यहां मैंने question लिखा है question के through समझने की कोशिस करते हैं कि express each of the following numbers in the form of P by Q तो देखो पहला example है हमारा 0.15 अब इसको बड़ा simple है इसको convert करना यह बच्पन से करते आये हो ठीक है इस result को standard form में लिखना है अब standard form क्या होती है मैं एक बार वापस बता देता हूं कि हमारे को simplest form में convert करना है कि अभी देखो दोनों में 5 का क्या हो रहा है डिवाइड हो रहा है तो कोई ऐसा number हमारे को ऐसा ऐसे number से दोनों को डिवाइड करना पड़ेगा जिससे कि यह क्या हो डिवाइड हो जाए तो देखो जैसे अभी इसमें भी 5 से डिवाइड हो रहा है कितने थी टाइम इसमें 5 से डिवाइड होगा 20 ठीक है तो अब हमारा जो रिजल्ट आया वो कितना है 3 अपोन 20 आगया अब इ किस फॉर्म में कनवर्ट हो गया पी बाई क्यूंकि फॉर्म में कनवर्ट हो गया आई होप यह चीज आप लगों को समझ में आ गई होगी यह बहुत ही आसान है ठीक है अब इसको कैसे कनवर्ट करें तो पॉइंट हटेगा तो वन लगेगा नीचे और आगे डेसिमल प्ले टाइम डिवाइड होगा और आगे दो जीरो है तो दो जीरो ऐसे कैसे लग जाएंगे तो यहनी वन अपवन फोर हैंड्रेड यह हमारा क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा आई होप यह चीज भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब इसके बाद में इसको जीरोड होगा वन बचा वन के आगे क्या नूट करेंगे तो 15 कितने टाइम होगा त्री टाइम होगा यानि की जो हमारा रिजल्ट आया है वो कितना या 43 दिवाइड बाई 20 अगर आगे भी किसी से डिवाइड हो रहा है तो वो भी करके देख ना सिंप्लेस फॉम में के अम 5.4 यह हमारा आंसर हो गया I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आएगो ही होगी यह बहुत ही आसान क्योस्टन था ठीक है तो इसके बाद में next slide में क्या करने वाले non-terminating decimals को कैसे convert किया जाता है वो देखने वाले तो इसको आप note कर लिजिए अब हम देखते हैं कि जो non-terminating but repeating decimals होते हैं इनको PYQ की form में कैसे convert किया जाएगा इसमें भी हमने देखा था कि दो पार्ट है एक तो pure decimals था और एक था mixed तो सबसे पहले हम लोग 2-3 examples pure करके बेखेंगे फिर कुछ questions करेंगे और उसके बाद में mixed वाले को समझने की कोसिस करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं तो देखो हमारा topic है कि conversion of non-terminating but repeating decimals जिसमें कुन से है pure वाले है numbers into rational numbers of the form PYQ इसके मैंने तीन examples लिखें तीनो examples को मैं अच्छे से समझा रहा हूं इसके basis पे आप कोई सा भी question कर सकते हो तो चलिए सुरू करते हैं तो देखो 0.3 bar और which is 0.33333 dash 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 और इसको हम कुछ equation number 1 नाम दे देते हैं अब क्या करना है हमारे को भई हमारा major focus है इसको PYQ की form में कैसे convert करें देखो अगर यह number of digits हमें पता होते है कि decimal के बाद में कितने places तक होते हैं तो हम decimal को हटाते हैं नीचे 1 लगाते हैं और कितने digit हैं उतना क्या कर देते हैं जितने भी digit होते हैं उतने नीचे 0 लगा देते हैं लेकिन हमें यह number of digits पता नहीं है कितने हैं यह तो बहुत बार-बार रहेंगे तो इसको करने का एक नया तरीका में फोलो करना पड़ेगा वो क्या तरीका है सबसे पहले इसको X माल लो अब क्या करना है बेखो मैं एक चीज़ यहां पर note के रूप में लिख देता हूं समझाने के लिए जो number of digits है repeat हो रहे हैं ठीक है repeat हो रहे हैं वो कितने हैं इसमें एक digit repeat हो रहे हैं इसमें दो digit repeat हो रहे हैं और इसमें तीन डिजिट बार-बार repeat हो रहे हैं तो हमें क्या करना जितने number of digits repeat हो रहे हैं दो बोट साइड क्या करना है कि उसके हिसाब से हमारे को दोनों तरफ 10 100 1000 से multiply करो कि मैंने क्या बोला इसको मैं समझाता हूं देखो मैंने क्या बोला कि जैसे number of digit क्या हो रहा है एक repeat हो रहा है तो इस दोनों तरफ हम क्या करने वाले 10 से ित्तिप्जय करने वाले इससे क्या profit होगा हमारे को अभी आगर मिले अगला पता चल जाएगा आप को यहां बोद साइड दोनों को कितने से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा हंडर से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा यहां दोनों तरफ क्या करना पड़ेगा हमारे को 1000 से multiply करना पड़ेगा क्यों करना पड़ेगा अब इस समझ में आ जाएगा तो देखो तो यहाँ पर क्या करा हूँ multiply both sides by 10 तो multiply करने पर क्या होगा we get इस side तो x को करेंगे left hand side को भी 10 से multiply करेंगे right hand side को भी करेंगे तो x को 10 से किया तो 10x होगा अब right side में करेंगे तो देखो decimal shift के कहां चल जाएगा यहां से चल जाएगा point यहां उटके यहां चल जाएगा तो यह कितना हो जाएगा 3.33333 dash दे चलता जा रहा है ठीक है अब देखो इसको समझो यह 3 कितने थे infinite थे अभी यह भी मैं explain कर देता हूँ इसा कैसे होता है जैसे ऐसे समझो कि हमारे पास एक कोई cheat number है 5 2.51 sorry 5.25 इसको हमें 10 से multiply करना है मतब यह 5 का 10 गुना हो जाएगा 10 गुना कितना होगा 52 के something हो जाएगा क्यों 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 क्योंकि जब भी multiply करते हैं तो decimal कि दर हो जाता है multiply करने पर right में shift हो जाएगा decimal और यही चीज़ अगर हम divide कर रहे होते जैसे कि यह point यहाँ होता इसको 10 से divide करते तो यह decimal कहां shift हो जाता है यहाँ तो हमारा result कितना हो जाता 5.25 तो यह भी चीज़ आप side में note कर ले ना इसको मैं बाद में मिटा दूँगा इसको ऐसे समझ सकते हो कि आप लोगों के पास एक रुपय है एक का रुपय मैंने ले लिया तो आप लोगों को बहुत जादा फ़र्फ पड़ेगा कि आप बिल्कुली क्या हो गए बिखारी बन गए लेकिन अगर 100 रुपय मैं से 1 रुपय दे दोगी तो बहुत कम इंपक्ट होगा आप लोगों के उपपर और अगर आप लोगों के पास एक करोड रुपय है तो उसमें से 1 रुपय गिर जाए या फिर गुम जाए या फिर क्या हो जाए किसी को दे दो तो आप लोगों को इतना जादा इंपक्ट नहीं होगा ऐसा लगेगा कि कुछ भी फरक नहीं पड़ा तो हम इसको इन सभी तीन को अभी भी क्या बोल सकते है 3.3 बार ही बोला जा सकता है इसको हम नाम दे देते हैं equation number 2 I hope यह चीज आप लगों को समझ में आ गई होगी इसके बाद में हमें क्या करना है हमें तो X की वेलू जिसको हमने माना इसको पी बाई क्यों की फोर्म में करना था तो हम करेंगे अब जो equation है हमारी second equation second में से subtract करेंगे minus करेंगे कि इसको equation 1 को अब equation को कैसा subtract करते हैं left hand side में जो भी होगा उसको left hand side में से subtract कर देंगे right hand side में से right hand side को subtract कर देंगे तो यहाँ 2 में से 1 को subtract 9 2 का result पहले लिखा जाएगा 2x और यह कितना है minus का x और इधर यह कितना 3.3 बार था minus 0.3 बार तो देखो यहाँ पर 10x minus x करेंगे तो इधर कितना आएगा 9x आएगा और इस side क्या है देखो 3 bar minus 3 bar तो 0 हो गया और 3 minus 0 करेंगे तो 3 आएगा यानि 3.0 जिसको हम only क्या लिख सकते हैं 3 भी लिख सकते हैं तो x बराबर कितना आजाएगा 3 और इधर यह 9 multiply में इधर आके divide में चल जाएगा और जब इसको हम आगे further solve करेंगे तो x की value कितनी निकल के आएगी 1 upon 3 जो कि किस में convert हो गया यह PY क्योंकि में convert हो गया I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब इस एक्जांपल को भी मैं solve करके बताता हूं इसके बाद में यह वाला एक्जांपल आप लोगों को करना पड़ेगा तो लेकिन सबसे पहले हम मान लेते हैं कि लेट कि x बराबर कितना है 2.42 बार इसका एक्जांपल में मतलब कितना है 2.42 4242 चलता रहेगा डेस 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 अब हम क्या करेंगे दोनों तरफ को क्या करेंगे 100 से multiply करेंगे multiply both sides by 100 तो इससे हमारे को क्या मिलेगा we get तो हमारे को मिलेगा इस side तो हो जाएगा 100 x हो गया और इस side क्या होगा ध्यान रखना हम किसको multiply कर रहे हैं इसको equation number 1 नाम दे देते हैं तो equation number 1 को multiply करेंगे दोनों तरफ ठीक है तो अभी पॉइंट क्या होगा दो डिजिट सिफ्ट हो के किदर चल जाएगा इदर तो 42.4242 42 डश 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 अब देखो मैं समझाता हूं कि मैंने यहां पे 100 से multiply क्यों किया 10 से क्यों नहीं किया क्योंकि अगर मैं 10 से करता तो point यहां shift होता उसके बाद में आपको क्या लगता 242424 repeat हो रहा है actual में हमारा repetition क्या था 42 अगर हम जब subtract करते हैं यहां पे तो 3 bar minus 3 bar minus हो जाएगा इसलिए 0 हो जाता है लेकिन अगर यहां point को एक digit shift करते हैं तो 242424 से repeat होता और यहां क्या हो रहा था 424242 तो इसको हम subtract नहीं कर पाते हैं तो इसलिए यहां पे हमने क्या किया इसको वापस से वैसा ही बना लिया जिससे 42 bar में से 42 bar minus हो कि क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी इसको हम क्या लिख सकते हैं वापस 242.42 bar जो कि क्या है हमारी second number equation है अब क्या करेंगे हम लोग कि equation second में से subtract करना equation 1 को तो इधार left hand side में तो क्या है hundred x में से x minus हो जाएगा और इधर क्या है 242.42 4.42 bar में से minus हो जाएगा कितना 2.42 bar तो 4.42 bar minus 4.42 bar तो कितना हो गया? 0 हो गया 242 में से 2 minus करेंगे तो 240 आएगा और इधर क्या आएगा 99 x आ जाएगा तो अब x अगर निकालों गे तो कितना आएगा? 240 divided by 99 अब देखो यहां पर यहीं हमारे result को छोड़ना निए हमें इसको क्या करना हमेशा standard form में convert करना, तो standard form में कैसे convert करें हम लोग, तो देखो दोनों किसी से divide हो रहे हैं, कि मुझे दिखने हैं दोनों के दोनों क्या हो रहे हैं, 3 से divide हो रहे हैं तो यह 33 टाइम डिवाइड होगा, यह 80 टाइम डिवाइड होगा, तो I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी, तो हमने इसको क्या कर लिया, PYQ की फॉर्म में कड्मर्ट कर लिया, जिसका result कितना होने वाला है, 80 अपॉन 33, 33, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी, अब इसका मैं हिंट बता देता हूँ, यह आप लोग खुद ट्राइ करना, तो यहां हमारे को क्या करना पड़ेगा, 1000 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर 3 डिजिट्स क्या हो रहे हैं, इस चीज को भी नोट कर लिजिए, इसके बाद में हम कुछ और क्यों से उनको सोल करते हैं, अब हम ने अभी तक जो भी सीखा है, उसके उपर कुछ एप्लिकेशन से क्यों से उनको करने की कोशिस करते हैं, तो देखो, दो क्यों समय ने यहां लिखे हैं, 0.3 bar and 0.4 bar, एक चीज तो देखो ना, हमेज़ा कि डाइरेक्ट कभी में इनको एड नहीं करना है, ऐसे नहीं करना है, कि 0.4 bar और 0.3 bar डाइरेक्ट एड करके क्या हो गया, 0.7 bar, तो यह मैंने यहीं एक्स्प्लें कर दिया है, कि इसको ऐसा नहीं करना है हमारे को, तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसको हमारे को P by Q की form में convert करना पड़ेगा, फिर इसको P by Q की form में convert करना पड़ेगा, उसके बाद में जो result आएगा, उसको वापस से decimal में convert करना पड़ेगा, तो हम करके देखते हैं, तो देखो तो सबसे पहले 0.3 बार है इसको हम X माल लेते हैं इसको क्या माल लेते हैं 0.4 बार को Y माल लेते हैं अभी मैंने बताया तो अब मैं उनको लिखूंगा नहीं बीच में कि हम यह मैं आप लोगों को डायरेक्ट यूज करके बताऊंगा थीक है तो हमारे को रिजल्ट निकालना है तो दोनों तरफ 10 से मल्टिप्लाई करेंगे क्यों करेंगे क्यों कि पॉइंट के बाद में एक डिजित रिपीट हो रहे है तो यहां 10X हो गया इधर कितना हो यह 3.3 वापस स इसको 4 नाम दे देते हैं तो हम सबसे पहले क्या करेंगे एक्वेशन 3 में से 1 को माइनस करेंगे और एक्वेशन यहां पर मैं एक्वेशन को सोट में एक तरीके से लिखता हूं यह मैं बता देता हूं eq और last में जो equation का n आता हूँ इसको यहां ऐसे लिख देता हूँ तो इसका मतलब equation होता है तो confused नहीं होना है कि यह क्या लिख दिया है ठीक है तो equation यहां पर 4 में से subtract करना है किसको 2 को तो 10x में से x गया तो कितना बचेगा 9x इदर 3.3 बार में से 0.3 बार जाएगा तो कितना बचेगा 3 बचेगा क्योंकि 3 बार माइनस 3 बार 0 जाएगा 3 माइनस 0 3 आएगा तो यहां से x बराबर कितना आगे 3 अपोन और यह 9 इदर multiply में है तो divide में आ जाएगा और फर्दर आगे solve करोगे तो x की value कितनी आ जाएगी 1 अपोन 3 I hope x की value तो आप लोगों को समझ में आ गई होगी similarly y की value होगी तो इदर क्या होगा 10y-y करोगे तो कितना बचेगा 9y बचेगा और इदर 4.4 बार माइनस 0.4 बार करोगे तो 4 बार माइनस 4 बार जाएगा तो कितना होगा 0 हो जाएगा और 4 में से 0 4 में से 0 गया तो 4 बचेगा तो y की value कितनी आई 4 अपोन 9 आ गई तो अब हमारे पास x और y दोनों पता है जिसको हमने यह माना था तो हम यहाँ पे x प्लस y कर लेते तो 1 अपोन 3 प्लस 4 अपोन 9 तो इसको जब वह करोगे LCM लोगे तो कितना आएगा 9 इसके अंदर इसका divide करो कितने time होगा 3 time divide होगा तो 3 को multiply करेंगे 1 से तो 3 आएगा इसके अंदर इसका divide करोगे 1 time divide होगा 1 को 4 से multiply करोगे 4 आएगा तो इतना आएगा 7 अपोन 9 लेकिन हमें एक तो अगर वो question में बोलता है कि P by Q की form में गया लेकिन अगर वो कुछ भी नहीं बोलता है तो हम लोगों को इसको वापस से जैसा इस स्टार्टिंग में गिवन था किसके नों टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग फोम है तो हमारे को इसमें convert करना पड़ेगा तो देखो 7 के अंदर हमें 9 से divide करने तो देखो 0 note देसिमल लगा देंगे तो 97 जा 63 माइनस करेंगे कितना आएगा सुरी 95 जा 96 जा 97 63 बचा कितना 7 फिर 0 note करेंगे फिर कितना आएगा 7 आएगा फिर 63 माइनस 0 तो यहां पर बाइचांस द्यान रखना 0.7 बार ही हमारा result निकल के आ गया है लेकिन हमेशा ऐसा हो ऐसा जरूरी न नहीं करना है तो आई होप यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी इस वाले एक्जाम्पल को भी हम सोल करके देखते हैं जो थोड़ा सा अलग है ठीक है लेकिन सोल करने का प्रोसीजर इसमें भी फोलो करना है लास्ट में हमारे को रिजल्ट अलग तरीके से फाइं इसमें भी बोलते हैं उस रिजल्ट के साफ से जो बनेगा पी और क्यों आप लोगों को पता चल जाएगा जैसे मालों कि इसको करने पर सेवन अपॉन 3 बना तो यानि कि पी की जगे पर सेवन है और क्यू की जगे पर 3 है तो हम फिर उसकी वेलू को यहां पर पूट करके हम निकाल लेंगे तो अभी हो सकता है किसका डिजल्ट को डिफरेंट निगल क्या है वह निकालने वाले है तो देखो सबसे पहले करने वाली चीज को हमें क्या कर लेना है एक समाल लेना है क्या हम देए प से तो कितना ओंगा इधर से 25 इसको माइनस करेंगे तो किबाए खेंगे तो यहां पर क्या होगा थ्री मेंस टू माइनस करोंगे तो दू आयागा 4 में से 1 गया तो 3 आएगा 2 आएगा 1 आएगा I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी इसके बाद में हम लोग आगे कुछ शोल कर सकते हैं क्या तो यहाँ पे X देखो 1, 2, 3, 1 Divide by 99 यह हमारे X की value आएगी अब इसको क्या करना है मैं एक बार और देख लेता हूँ कुछ गलत तो नहीं लिखा था हमने starting में सही है हमारा अगता तो अगर देखो इसमें किसी से divide हो रहा है तो इसको divide करते हैं आधरवाई जम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखो 3 से divide हो रहा है क्या नहीं 3 से तो divide नहीं हो रहा है 11 सी हो रहा है क्या 11 वंजा 11 फिर यहां पर वन नोट करेंगे 11 वचा ओं 11 2 नोट करेंगे 11 से भी नहीं हो रहा है तो 99 और किसकी टेबल में आलेगा ए One में आता है थरी में आता 11 से, 33 से Karena 99 में आता है तो हमारे को P by Q की form में मिल गया है तो ये P है और ये क्या हो गया Q हो गया तो अब हमारे को actual में result कितना है किसका निकालना था P minus 7 Q का result निकालना है तो हमारे को P पता है कितना है 1, 2, 3, 1 minus 7 multiply Q कितना है 99 है तो पहले इसको multiply कर लेते हैं हम लोग तो 9, 7, 6, 3 हो गया 63 का 3 आएगा यहाँ पर केड़ी कितना आएगा 3 आजाएगा 9, 7, 6, 3 और 3 कितना हो गया मैं कुछ गलत तो नहीं कर रहा न एक बार देख ले न 22, 7, 6, 3 का 3 आगया केड़ी कितना आया 6 आया 9, 7, 6, 3 और 6 कितना हो गया 69 तो यहां पर 69, 3 माइनस करना है कितने में से 1, 2, 3, 1 में से यहां हम सब्टेक्ट करके देख लेते हैं 6, 9, 3 तो देखो, यहां पर एक बोरो करेंगे तो 11 में से 3 गया तो कितना आएगा 8 आएगा, फिर यहां पर 12 बचा 12 में से 3 हुआ तो यहां पर क्या आएगा 3 आएगा और यहां पर कितना बच गया 11 बच गया, 11 में से 6 माइनस करेंगे तो 5 बच गया, यानि कि इसका जो final result हमारा आने वाला है वो कितना आए रहा है, 5, 38 आएगा, I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगी, इसको note कर लिजिए कुछ examples हो रहे हैं, उनको भी हम solve करके देखते हैं कुछ examples हो रहे हैं, उनको भी हम समझने की कोसिस करते हैं, जिनका level थोड़ा सा क्या है high होगा, तो देखो, यह दो questions हो रहे हैं, इसके बाद में एक question करने के बाद में, हम लोग क्या करेंगे mixed वाले को करके, इसके साथ हमारा lecture खतम हो जाएगा, तो देखो, जान से समझना, यह example बहुत important है दोनों के दोनों, और अच्छे level के questions है यानि कि हमें इसमें थोड़ा बहुत सोचना पड़ेगा ठीक है, तो देखो, क्या बोला है कि if 0.AB, A, B, A, B अब यहाँ पर A और B क्या है, पहले वो समझा देता हूँ A और B एक्चल में डिजिट्स है और यह डिजिट्स कुछ भी हो सकते हैं जैसे 0 से लेके, 9 तक यह डिजिट्स कोई से भी हो सकते हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, A और B डिजिट्स है और इसकी वेल्यू जब सोल करने पर आती है कितनी आती है, 1 अपोन 11 आती है तो हमें बताना है, then, find the value of A multiply B तो यह जो A और B जो डिजिट्स थे, इनका multiplication क्या होगा I hope, question आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब हमारे को ज्यादा नहीं सोचना हमें अगर A और B की जगे कुछ भी डिजिट होता तो हम कैसे स्टार्टिंग करते है, वैसे हमारे को अभी भी स्टार्टिंग करनी है तो देखो, यहाँ कह भी हाँ, 0.ABAB जिसका actual में मतलब 0.AB बार है ठीक है, बराबर कितना दिया, 1 upon 11 इसको हम क्या माल लेते है, equation 1 माल लेते है अब यहाँ पर number of digits कितने repeat हो रहे है दो डिजिट repeat हो रहे है, तो हम क्या करते थे कि 100 से multiply करते थे तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, multiply both sides पर 100 हमारे को करना है, तो इधर कितना हो जाएगा, तो देखो यह point shift हो के कहां चल जाएगा, दो डिजिट shift हो जाएगा तो कितना होगा, AB point, AB bar बराबर इसको 100 से multiply करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 100 upon 11 हो जाएगा I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगई हो, कि इसको हमने equation number 2 नाम दे दिया, अब वहाँ क्या करते थे हम लोग, last slide पर हमने क्या सिखा था, कि अब equation 2 में से equation 1 को subtract करना है, तो अब यहाँ क्या होगा, AB point, AB bar में से minus करना है, 0 point AB bar, तो AB bar minus AB bar तो 0 हो गया, और AB minus 0 करेंगे, तो कितना आएगा, AB आएगा, और यहाँ पर करेंखो, 100 upon 11 में से minus करना है, 1 upon 11, तो आएगा 99 upon 11, 11 LCM आज आएगा, 100 minus 1, 99, और 99 में 11 का divide करेंगे, तो कितना आएगा, 9 आएगा, और अब यहाँ पर, यहाँ पर AB की value कितनी आगई, 9 आगई, I hope यहाँ तक आप लोगों को ची यहाँ चीजे, बेसिक से सीखी थी, तो देखो, यहाँ पर 10AB है, एक्चल में AB एक दो डिजिट का नंबर है, तो यह इसका 10th place है, ठीक है, और यह इसका 1th place है, तो 10th place वाला डिजिट है, उसको हम क्या करते है, expended form में जब लिखते है, तो 10 से multiply करके लिखते है, तो यहाँ 10A plus B, यहनि जो AB लिखाव है, यह एक्चल में कितना 10A plus B, और बराबर कितना आ रहा है, 9, अब यहाँ पर इसको चीज को समझना ध्यान से, तो देखो, दो नंबर का जो दो डिजिट से, इनका सम कितना आ रहा है, मतलब इस वाले part का, इस वाले part का सम आ रहा है, 9, और A और B यहाँ पर किसका काम कर रहे है, डिजिट का काम कर रहे है, अब बहुत ध्यान से समझना, यह concept का video है, एक तरीके से concept का question है, कि देखो, अगर हम A की value कितनी मान ले, 0 मान के देखे, तो B कितना होगा, 9 क्योंकि 10 multiply 0 तो 0 हो जाएगा, और B 9 हो गया, और हमारे को इसका result भी कि मान लेकिन अगर हम A की value कुछ और मान के देखे, तो जिससे 1 मान लिया, तो कितना होगा, 10 multiply 1, 10 multiply 1 यानि 10, plus B की जगे पर क्या मान लो, कुछ भी मान लो, अप लोग, तो अगर A की जगे पर यह माना, तो 10 plus something कुछ होगा, तो जो कभी भी 9 के बराबर तो होई नहीं सकता, क् कि A और B तो 0 से 9 तक के digit होगे, कोई negative digit होगा नहीं, तो हम बोल सकते हैं कि देखो A की जगे पर, अगर 1, 2, 3, 4, कुछ भी मानोगे, और इसके अंदर B की जगे पर कुछ भी एड करोगे, तो हमेसा result 9 से बड़ा ही आएगा, मतलब यही एक मात्र हैसा case है, जिसको अगर रख में क्या पूचाता, A multiply B पूचाता, यानि 0 multiply 9, तो final result हमारा कितना आएगा, 0 आएगा, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी, इसे भी आप note कर लेना, इससे पहले हम लोग यह वाला example देख लेते हैं, इसको बहुत ध्यान से समनना, concept को सीखना, उसके बाद में अच्छे से इसको note करना, फिर भी अगर आप लोगों को कोई चीज समझ में नहीं आती है, तो आप हमें comment करके बता सकते हो, तो अब हमारा है question number 4, जिसके अंदर क्या दिया हुआ, if 1.32 bar ध्यान रखना, बार कहां है, यह बहुत important चीज है, तीनों के उपर बार है, तो यह च और बहुत important चीज है, दोनों co-prime, अब co-prime का क्या मतलब हो, दोनों में कोई common नहीं है, मतलब यह जो result लिखाओ है, एक तरीके से simplest form में लिखाओ है, ठीक है, then what is the value of b-a, तो हम इसको simple जैसे हम solve करना सुरू करते हैं, वैसे हम करना start करते हैं, उसके बाद में जो भी result आए इसको इसके बराबर put कर देंगे, ठीक है, फिर compare करके देखेंगे, तो देखो, तो यहाँ thousand से multiply करेंगे, इसको equation 1 नाम दे दिया, तो 1000x बराबर किया, 1321.321 वापस से बार आ जाएगा, ठीक है, इसको equation number 2 नाम दे देंगे, क्योंकि 321, 321, 321, 321, यह बार बार repeat हो रहा तो 999x बचेगा, और यहाँ क्या बचेगा, 321 बार में से 321 बार गया तो 0, और 1321 में से 1 गया तो 1320 बचेगा, फिर x कितना आ जाएगा, 1320 डिवाइड बाए, ट्रिपल 9 आ जाएगा, अब देखो, यह दोनों 3 से डिवाइड हो रहे हैं, तो मुझे दिख रहा है, तो यहाँ देखो, मैं लिख सकता हूं, तो 3 से 4 बार डिवाइड हुआ, फिर यहाँ कितना बचा, 1 बचा, फिर 4 ताइम डिवाइड हुआ, फिर 0, फिर यह कितना आ गया, triple, 3 ताइम डिवाइड हो गया, ठीक है, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ रही होगी, ठीक है, उसके बा सभी numbers के rules of divisibility के lectures डाल रखें, तो आप चाहो तो वो जाके देख सकते हूं, तो देखो, यह number हमारा आगया, अब देखो, यहाँ पर 3 से कैसे check करते हैं, इन सब का sum करो, 4 प्लस 4, 8 प्लस 0, 8 आता है, 8 बे 3 का divide नहीं होता, इसका मतलब इस number में भी 3 का divide नहीं होगा, इसमें ह तो देखो, अब इसको हम क्या करेंगे, 4 के, इसके form में लिखना है हमारे को, यह actual में कितना है, 4 A divided by 3 B है, तो देखो, इसको convert करेंगे, तो इसको हम क्या लिख सकते है, 4 से divide करेंगे, 4 multiply 110 लिख सकते हैं, और इसको क्या लिखा जा सकता है, 3 multiply 11, 1 लिखा जा सकता है, क्योंकि हमें इस form में convert करना था तो देखो 4 multiply 110 3 multiply 111 तो यह बन गया हमारा तो अब यहां पर जब compare करोगे इन दोनों को तो यहां से A की value कितनी मिल रही है 110 और B की value मिल रही है 111 ठीक है तो अब हमारे को actual में किसकी value निकालनी थी B minus A यहनि 111 minus 110 111 में 110 को माइनस करना है तो कितना आएगा वन आएगा यहनि B minus A का जो result आ रहा है वो कितना रहा है वन आ रहा है I hope यह दोनों questions आप लोगों को समझ में आ गए होंगे बहुत अच्छे questions थे इनको भी note कर लीजिए next slide एक question करके हम लोग एक topic और है उसको भी यह है बस थोड़ा सा जो final result है उनको अलग तरीके से पूछा और इसकी जो written language है वो थोड़ी से अलग तरीके से लिख दिए तो देखो पहले question को solve करते हैं उसके बाद में topic को आगे solve करते हैं समझते हैं तो देखो इंदा form of a by b तो जैसे अभी last slide पर हमने क्या किया था इनको पी बाई क्यों की फोर्म में represent कर दिया अभी इसको क्या कर दिया अभी बोल दिया उसके कोई फरक नहीं पड़ता वहां पर क्या दिया वा था a and b are co-prime and positive integers सेम चीज उसको रिटल language में बोल दिया कि क्या है वेर a b are positive integers having no common factor अब जब common factor ही नहीं है कोई भी तो common factor क्या माना जाएगा one माना जाएगा तो one यानि कि it safe कितना रहा है one और जिनका it safe one आता है इसको सोल करना स्टार्ट करते हैं सिंप्ली इसको convert करते हैं और इसके बाद में जो भी आएगा वह माग निकाल सकते हैं तो देखो तो य बराबर कितना है one point two six two six डेस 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 होगा ठीक है इसको हम क्या मान सकते one point two six बार जिसको equation number one नाम दे सकते हैं इसके बाद में क्या होगा दो डिजित रिपीट हो रहे हैं तो इन दोनों को क्या करो multiply करतो 100 से multiply both sides by 100 तो क्या होगा इधर 100 वाय हो गया और इधर क्या हो जाएगा one two six one two six point two six वापस से two six two six रिपीट होगा इसको equation number two नाम दे सकते हैं फिर हम क्या करेंगे equation two में से subtract करना है one को तो क्या हैगा 100 वाय में से वाय गया तो कितना बचेगा वाय सौरी 99 वाय और इधर one twenty six में से one गया तो one twenty five or twenty six बार माइनस twenty six बार तो जीरो हो जाएगा फिर यहां पर आगे सोल करेंगे तो वाय ब्राबर 125 डिवाइड बाए 99 आगया क्योंकि 99 निदा मुल्टिप्लाइ में इधर आके डिवाइड में आ जाएगा अब अगर इसमें से देखना पहले कोई भी फर्दर सोल करके कि में यह सिंप्लेस्ट फोम में है या निए तो अब हिसमिलेस्ट फोम में एक्च्वल में तो किसी बीनख कोई पीए सा नंबर नी है जिसने लुटों कर सकkovक है क्यों कि क्या बोला हो ता की क्य 되면 किकर करोगे पराबर को कितना आ रहरा है ठीक, A बराबर आ गया 125, B बराबर आ गया 99, तो उसने A minus B divided by 2 की value पूछी थी, यानि 125 minus 99 divided by 2, जब इसको subtract करोगे तो 26 divided by 2, which is equal to 13, तो हमारा जो final answer आ गया, वो कितना आ गया, 13 आ गया, I hope यह चीज भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी, इसे भी आप note कर लेना, अब हमार last topic है, हमने क्या किया था, pure decimals, जो pure repeating decimals थे, इनको convert करना सीख लिया था, P by Q की form में, अगर वही चीज मिक्स में आ जाए, तो क्या करेंगे, तो मिक्स में आ जाए, तो इसको करने का भी simple वही तरीका है, बस सबसे पहले क्या करना है, step 1 के अंदर इसको, ठीक है, मिक्स को pure बनाओ, ठीक है, मिक्स को pure बनाओ, तो यह चीज धान रखनी है, बस, अब मिक्स को pure कैसे बनाए, मतलब यह जब मैं, इस example से ही लेता हूँ, 0.32 bar है, ठीक है, इसको x माल लो, तो अब यहाँ पर pure कब बनेगा, अगर यह 3 इधर आ जाए, और decimal कहां आ जाए, इधर आ जाए, तो यहाँ क्या होगा, multiply, both sides by 10, दोनों को 10 से multiply कर दिया, तो इस side कितना बनेगा, left hand side में 10x हो जाएगा, इधर होगा 3.2 bar, ठीक है, यह होगा 3.2 bar, अब यह बन गया pure, अब यह हमारा जो है, इस side में बन गया pure, इसको अब equation number 2 नाम दे दो, अब इससे हमारे को कोई मतलब नह हम दिया, अब जैसे हम normal solve करते थे, वैसे हमारे को यहाँ भी solve करने, तो अब क्या करेंगे, जैसे कि एक digit को इधर लाना है, हमारे को, यह 2.3.2222 बार बार आ तो जैसे अगर यहाँ पर y होता, ठीक है, 10x नहीं होता, y होता, तो हम क्या करते, y बराबर 3.2 bar, फिर y को 10 से multiply कर कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर केवल कितना digit repeat हो रहा है, एक digit repeat हो रहा है, इसलिए, और यहाँ 10 से क्यों किया था, क्योंकि हमें केवल कितना shift करना था, एक digit shift करना था, इस 3 को उठा के इधर लाना था, तो यहाँ पर क्या करेंगे, multiply equation 2 by 10, तो क्या होगा, इधर तो हो जाए equation 2 ठीक है तो इसमें से इसको minus करना तो 100x में से 10x minus करेंगे तो कितना आएगा 90x आएगा और इधर क्या होगा 32 में से 3 minus करेंगे तो 29 आएगा 2 bar minus 2 bar तो कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा तो 29 तो x की value कितनी हो गई 29 divided by 90 I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा इसको आगे further आप लोगों को खुद करना इसमें में हिंट बता देता हूं पहले दो को इधर लाना है तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा 10 से multiply करना पड़ेगा फिर क्या बन जाएगा 10x मराबर 2.35 बार बन जाएगा अब अब डेसिमल के बाद यानि प्योर फोर में बन गया अब डेसिमल के बाद में 35 यानि दो डिजेट रिपीट हो रहे तो फिर उस 10x वाला जो था उसको एक्वेशन नाम दे दे देना तू उसको हैंडर से multiply करना पड़ेगा क्यों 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 कि दो डिजिट क्या हो रहे है तो फिर कितना बन जाएगा 10x को एंडर से करेंगे तो 1000x बन जाएगा तो इसको आप लोग solve करने की कोशिश करना और इसका जो भी आंसर आता है वह comment करके बताना कि हमारा इसका क्या result निकल के आता है इसको भी note कर लिजे तो इसी के साथ हमारा lecture number 3 खतम होता है next lecture से हम लोग irrational numbers को पढ़ेंगे लेकिन उसते पहले मैंने आप लोगों के लिए जो NCRT के solutions है उसमे exercise 1.1 के solutions अपलोड कर दिया है तो उसको आप solve करने की कोशिस करना इसके साथ ही आप 1.3 जो exercise है उसके भी कुछ questions कर सकते हो वो भी उनके भी solutions में आगे आने वाले lectures में आप लोगों के लिए अपलोड कर दूँगा और इसके साथ ही अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और चेनल को subscribe जरूर कीजिए और bell icon को दबा लीजिए जिससे की आगे आने वाले सभी lectures के वीडियो आप लोगों को उसके notification आप लोगों को पहले से मिल जाए तब तक के लिए thank you